नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे टाइपिंग के एक बहुत ही अच्छे बुक का हम रिव्यू करेंगे। दोस्तों ये बुक हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइपिंग के लिए एक कंप्लीट बुक है। इस बुक में आपको कंप्लीट अच्छे तरीके से बताया गया है कि टाइपिंग आपको कैसे करना है, कंप्यूटर पे भी है टाइपराइटर पे भी, ठीक है। और ये दोस्तों नया एडिशन है। इस बुक का एमआरपी आप देख सकते हैं पैंतीस रुपये है। इस बुक के जो राइटर है उषा गुप्ता है। और ये जो पब्लिकेशन है आप देख सकते हैं अनुपम पब्लिकेशन का ये टाइपिंग मास्टर करके ये बुक आता है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के लिए, ठीक है। अब दोस्तों आप देखेंगे सबसे पहले जब इस बुक का पहला पेज आप पलटेंगे तो Anupam typing, typing master, Hindi typing फिर इंग्लिश टाइपिंग। पहले आपको हिंदी टाइपिंग के बारे में बताया गया, फिर इंग्लिश टाइपिंग के बारे में बताया गया है। बट इस बुक को अगर उल्टा कीजिएगा तो बुक में सबसे पहले बताया गया कि हिंदी कीबोर्ड और इंग्लिश कीबोर्ड कंप्यूटर में कैसे होते हैं और कौन से की, की से हिंदी में कौन सा टाइप है, फॉन्ट टाइप होता है, ठीक है, ये बता दिया, मतलब कीबोर्ड के बारे में जानकारी। उसके बाद आपको अंतिम में इंग्लिश से टाइपिंग के बारे में पहले जानकारी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए इंग्लिश टाइपिंग के बारे में अगर बात करें तो इंग्लिश टाइपिंग के बारे में बेसिक पहले बताया गया है कि जो टाइपिंग आप करते हैं आठ एक नौ उंगलियों से करते हैं, चार उंगली ये हो गए जो दिख रहा है आपको, एक अंगूठा से आप क्या करते हैं स्पेस को दबाते हैं और यहाँ पे आपको फिक्स करना है। जो गाइड किया गया है उसमें सबसे पहले बताया गया जो होम रो होता है ए एच डी एफ वाला जो होता है ना वो होम रो होता है, इससे ऊपर जो रो होगा उसको कहते हैं टॉप, नीचे जो होता है उसको बॉटम रो कहते हैं। तो तीन टाइप के रो होते हैं जो कंप्यूटर टाइप कीबोर्ड होता है उसमें, ठीक है। अब आपको उंगलियों को कैसे सेट करना है, जैसे ये वाला छोटा वाला उंगली है वो ए पे रखना है, ये जो उंगली है सेकंड वाला ये एस पे रखना है, फिर ये डी पे रखना है, फिर ये एफ पे रखना है। ये अंगूठे से क्या करना है, स्पेस को दबाना है, ठीक है, जिससे भी आपको ज़्यादा आसानी से स्पेस दबा सके। दो अंगूठे होते हैं ना, लेफ्ट और राइट होता है, तो जिससे भी आप चाहे तो स्पेस को दबा सकते हैं। अब यहाँ दोस्तों आगे दिया हुआ है कि लेसन दिया हुआ है, ठीक है। पहले बेसिक जानकारी आपको बताया गया है कि टाइपिंग आपको कैसे करना है, शुरू कैसे करना है, वो बताया गया है। उसके बाद यहाँ लेसन दिया गया है, पहले लेसन में क्या करना है, पहले लेसन में इसको टाइप करना है अच्छे तरीके से, जितनी बार लिखा गया उतनी बार टाइप कीजिए। लेसन टू में भी आपको कुछ यहाँ पे बढ़ा के बताया गया है कि जी एफ को भी ऐड कर देना है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, ए एच डी एफ है और यहाँ जी एफ को भी ऐड करना है। तो लेसन टू में थोड़ा सा आपको और भी अच्छे तरीके से गाइड किया गया है। लेसन थ्री में आपको बताया गया है कि टाइप है three line of each word, मतलब इसके लिए तीन लाइन टाइप करें, जैसे ऑल हो गया, एस हो गया, इसके लिए आपको तीन तीन लाइन करके टाइप करना है, ठीक है। आगे आगे लेसन फोर में आपको बताया गया है कि प्रैक्टिस करना अपर रो का। उसके बाद आपको लेसन फाइव में क्या बताया गया है, word practice of home row and upper row. Lesson five में होम रो और अपर रो को प्रैक्टिस करवाया गया है। प्रैक्टिस ऑफ लोअर रो को कराया गया लेसन सिक्स में। Word practice of mix row, मतलब तीनों रो को प्रैक्टिस कराया गया लेसन सेवन में, ठीक है। तो लेसन वाइज आपको देखने को मिलेगा। प्रैक्टिस ऑफ नंबर आपको देखने को मिलेगा, प्रैक्टिस ऑफ मिक्स नंबर, ठीक है।
मिक्स नंबर है भी प्रैक्टिस देखने को मिलेगा। उसके बाद लेसन नाइन आपको दिया गया है कैपिटल लेटर का प्रैक्टिस करने के लिए। उसके बाद कैसे कैसे आपको करना है वो हर एक चीज़ यहाँ जानकारी अच्छे तरीके से दिया गया है, ठीक है। अलग अलग लेसन में इसे बुक में डिवाइड किया गया है टाइपिंग को, ठीक है। वर्ड सेवन वर्ड लेटर है, जो सात अक्षर के वर्ड है, आठ है, ऐसे करके बारह अक्षर तक इन्होंने दिया हुआ है। उसके बाद ये लेसन ख़त्म हो गए यहाँ पे, इतना आप कवर कर लेते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है कि और भी ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। जैसे ये इस वाले वर्ड में क्या होता है ना, the the quick the quick brown fox jump upon right over a lazy dog. इसमें क्या होता है, जितने भी अल्फ़ाबेट होते हैं वो आ जाते हैं। तो इसको कम से कम आप पचास सौ बार, जितनी बार आप चाहें उतनी बार प्रैक्टिस कर लीजिए, अपने हाथ को सेट कीजिए। यहाँ तक अपने आप को, अपने हाथ को जो है ना कीबोर्ड के ऊपर सेट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको बताया गया है यहाँ पे प्रैक्टिस ईच सेंटेंस ट्वेंटी बार, मतलब जो सेंटेंस आपको दिया गया एक दो तीन चार करके, उसको हर एक सेंटेंस को बीस बीस बार आपको क्या करना है, टाइप करना है। इतना करने के बाद बीस सेंटेंस यहाँ दिया गया, बीसों को बीस बीस बार करके मतलब चार सौ बार लिखने के बाद आपको एक्सरसाइज दिया गया है। अब इसको बताया गया कि उनतीस बार आप लिखिए या उनतीस अक्षर होंगे इसमें, छत्तीस होंगे, सैंतालीस होंगे, ऐसे करके बढ़ा, ठीक है। तो सबको आपको दस बार आपको टाइप करना है। यहाँ लिखा गया है ईच पैराग्राफ रिपीट दस बार आपको लिखना है, ठीक है। ऐसे करके बहुत सारे लेसन इसमें दिया गया है, एक्सरसाइज दिया गया है, और सभी एक्सरसाइज को ख़त्म कर लीजिएगा तो आपका टाइपिंग अपने आप क्या हो जाएगा, बेहतर हो सकता है, ठीक है। आप देख सकते कि आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा प्रैक्टिस है यहाँ पे। बारह एक्सरसाइज यहाँ प्रैक्टिस करवाया गया आपसे, ठीक है। बारह एक्सरसाइज आपको देख सकते हैं, तेरह हो गया, पंद्रह हो गया, सत्रह, उसके बाद अठारह, ठीक है। हर एक हर एक टाइप का बीस यहाँ देख सकते हैं, बीस एक्सरसाइज हो गया। उसके बाद यहाँ इक्कीस हो गया। उसके बाद यहाँ पे लेटर भी आपसे लिखवाया जा रहा है यहाँ पे, ताकि आपका हाथ बैठ जाए। फिर उसके बाद नंबर वाले भी कुछ आपसे बनवाए जा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। हर एक तरीके से आपका प्रैक्टिस करवाया गया है। क्वेश्चन भी यहाँ दिया गया है, देख सकते हैं आप, क्वेश्चन भी यहाँ देखने को मिल सकता है आपको कि आपका हाथ से जो हो ना कीबोर्ड पे काफ़ी अच्छे तरीके से बैठ जाए। नंबर भी हो गए। तो हर एक तरीके से इस बुक में आपको बहुत ही अच्छे तरीके से, शानदार तरीके से प्रैक्टिस कराया गया है। अगर इस बुक को दोस्तों आप अच्छे तरीके से कर लेते हैं तो टाइपिंग तो आपका ज़रूर इंप्रूव हो जाएगा। हो सकता है कि 40 से 50 वर्ड पर मिनट आपका स्पीड हो जाए, और एक्यूरेसी तो आपके ऊपर है कि दिमाग आपका कैसे काम करता है। दिमाग को आपको संतुलित बनाए रखने के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अंतिम के जब एक महीना बचता है ना, टाइपिंग का जब एक महीना बचेगा, तो आपको क्या करना चाहिए कि जाना चाहिए किसी इंस्टीट्यूट में ज्वाइन करना चाहिए जहां सौ पचास बच्चे डेली टाइपिंग करते हैं। उस माहौल में आपको एक्यूरेसी और स्पीड बनाने का कोशिश करना चाहिए। अगर आप डायरेक्ट जाएंगे तो आप नर्वस हो ही जाएंगे। आपको एक महीने के लिए किसी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करना चाहिए जहां पे रेगुलर बेसिस पे टाइपिंग किया जाता है, ठीक है। कैसा भी टाइपिंग, टाइपराइटर पे टाइपिंग हो या फिर टाइपराइटिंग पे, टाइपराइटर पे टाइपिंग क्यों करते हैं? क्योंकि आपका हाथ जो हो वो मजबूत हो जाए, क्योंकि इसके जो टाइपराइटर के की होते हैं वो ज़्यादा हार्ड होते हैं और जो कीबोर्ड के की होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं। तो दोनों पे आप टाइपिंग करेंगे तो फ़ायदा होगा आपको, ज़्यादा नुकसान नहीं है। बट कोशिश कीजिए कि कंप्यूटर पे टाइपिंग करते हैं तो वो ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट है साबित होने वाला है। तो अंतिम एक महीने में आप प्रैक्टिस कीजिए और शुरुआत में जो बचता है उसमें दो तीन महीने आप जम के इस बुक को अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि आपका स्पीड एक बन जाए। फिर आपको एक्यूरेसी चाहिए होगा, ठीक है। आप गलती कम करें उस पर आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि जल्दी टाइप कीजिएगा तो गलती होने के भी चांसेज होते हैं, ठीक है। तो ये बुक दोस्तों मैंने परचेज किया है, मुझे बुक दोस्तों अच्छा लगा, ठीक है। तो आप चाहे तो इस बुक को ले सकते हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइपिंग के लिए, और ये बुक फेमस बुक है, ठीक है ना। चलिए इस बुक का दोस्तों लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप चाहे तो परचेज कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कर सकते हैं। एक और बुक आता है उपकार पब्लिकेशन का, बट वो काफ़ी ज़्यादा महंगा था, नब्बे रुपये का बुक था और मुझे ज़्यादा अच्छा भी नहीं लगा, तो इसलिए मैंने उस बुक को लिया नहीं। आप चाहे तो इस बुक को ले सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। आपने वीडियो अंत तक देखा इसके लिए thank you. आशा करता हूँ कि आज का बुक दोस्त, आज का वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो। आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहा है। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.